और गणित विशय में हम लोग पढ़ रहा है छेत्रमिती और छेत्रमिती पढ़ने के द्वारा हम बहुत जाए छोटे छोटे चुटे कंसेट पढ़ रखाया है जैसे कि सबसे पहले पढ़ा था लंबाई की इकाईया और उनका रुपांतर है फिर हम लोग ने पढ़ा था छे किमा बँडरी क्या होता है परिमाप परिमीटर ति Wonder ठीक है ना स्थरी इनी दो चीज़ों को देख लेते हैं जिन जो बत्चे पिछली कक्षा में नहीं दू प्रिमापक मैं मतलब क्या हो अे मतलब कि किसी भी आपक्रिठी के चारो तरफ घूंकर जो हम लोग माप करते हैं उसी को क्या करते हैं परिमाप करते हैं जैसे कि मालृ लेका कि अगर त Но परिमाप नंकर मालना वा है क्या एक परिम्र कैसे पता करते हैं जाðक है क्या करते हैं अब बच्चा को यहां रखते हैं और oleo तक का लिए जब यहां तर यहां आएगा कित obo यहां से यहां आएगा तो कितना अम्हम आप एक दो सटी मिटर उसी तब आपके आपकी आपास तिर्भूज है वो समकोर्ट तिर्भूज कहाने का मतलब क्या है समकोर तिर्भूज कहने के मतलब क्या है उनका एक कोर जो है 90 डिगरी के बराबर एक कोर के है 90 डिगरी बराबर हो अब मैं बोल रहा हूँ कि माली जी यह होगया 3 संटीमीटर यह होगया आपका 4 संटीमीटर और यह जो घुजा आपको नहीं दे विए तो इसकी आपकी परिमा तो हम लोगों ने क्या पढ़ा है हम लोगों ने पढ़ा है पाइथागोरस परमे क्या पढ़ा है पाइथागोरस प्रमे पाइथागोरस प्रमे वह होती क्या है वह होती है कि 90 के सामने वालोगों क्या करते हैं 90 के सामने वालोगों हम लोग आते हैं कर 90 के सामने वालोगों क तो हम लोगों ने पढ़ा है कि जब भी हमें कर्ण निकालनी होती है तो कर्ण होती है आपका रूट ओभर लम का वर्ग अधार का वर्ग इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब यह हुआ इसका मतलब यह हुआ अधार का वर्ग परिमाब निकाल सकते हैं अगर यहां तक सारे बच्चे को समझ में आगया कि हम लोग तीसरी भूजा कैसे निकालते हैं तो चायड बॉक्स में वाइट आप परेंगे परिमाब निकालनी है हरे इस परिमाब निकालनी है तो सब्सक्राइब नेётсяिस परिमाब करेंगे नेक में दो Again C इस प्रावी नहीं होगी है तो में लोग का करेंगे पाइधागोरस परमायट से निकाल लएगे पाइधागोरस परमायट के अनसा निकाल लेगे तर ये होता है आपका अफ य Пос idée प्लांप का वर्ण प्लाष अधार का वर्ण इतना हींट काफी आपको इस प्रस्णा का खाल देने के लिए आपके पास मातर एक मिन थे का वक्ट है प्राम को स्व्ल पिजिए और इसका उत्वर पोल सेक्टन में जाकर दिजिए और इसके उतर पोल सेक्टन में जाकर दिजिए एक मिनिट का वक्त है आपके पास असानी से सरल्टा पूरू कि इसको स्वाल किजिए और इसके उतर पोल सेक्टन में जाकर दिजिए आपको दो भूजा दी हुई है किसरी भूजा मिलकानले के कि यह आपको पाथागुरस प्रमाय का उप्योग करना है कि लाश्ट शिप्टी सेकेंड कि 45 सेकेंड कि 40 सेकेंड अभी भी भी बहुत सारे बच्चे जो इस प्रसने को उतर नहीं जलिस जलिस प्रसने को उतर देंगे जलिस प्रसना को उतर देंगे 25 सेकेंड चलिए और हींट स sniff हैंड को डिकेंड ही अह गाला हिए और लम रह बूत एट यंजरस हमें दिया है पांस पांच का वारक प्लस बारा का वरक श्रहितना हींट काफी हो गया है और चलिए शबीस सेकेंड अभी वहुँ सार बच्चे बाकिया है, अब पोल सिक्षिन में जल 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 आफ़ देंगे पोल सिक्षिन में 15 सेकेंड 10 सेकेंड चल अब हम लोग उल्टे किन पे स्टाट करते हैं ताकि सार बच्चे जबच्च अभी सक इतका उतर नहीं दे पाइं जल जल जिसका उतर देंगे चलिए फाइब फो थी टू वाइब बहुत बढ़ी अधिक्तर प्रत्रीस प्रस्टर साइध यह चले हमें दख लेते देखिए हमें कर निकानने ही अथा देखिए क्या निबार काता है वर्ग मुलाफ लंग का वर्ग प्लस अधार का वर्ग और य फिर बारा का वर्ग क्या होगा? बारा का वर्ग होता है 144 का है? द polarization का द् gazा है 12 का मतलए 12 गूने 12 144 हा ना अब यह क्या होता हाग दखिए यह होगा आपके पास यह होगा आपके पास वर्ग मुल उफ 169 अब इस सो कैसे क्लिए एदर बीजिए अब हमें वर्गमोल ऑफ वन श्टी नाइन सौल करनी है हमें क्या करनी है वर्गमोल ऑन सिक्टीना सोल करनी है अम लोग लोग 169 का गुरन खाल ने कहा लेंगे यह तो कते का तेरा 189 ये हो जाएगा आप वर्गमोल होगा झाल यहां पर के आफ़ागा आहाँ पास 13ं12 कि यहां तक सब्सक्राइब 116 616 सेंटीमीटर कैसे आए तो क्मान 13 संटीमीटर कैसे आए इस परकार रहमें ये पता चला कि तिर्भूज की तो दो भुजा देती एक भुजा 5 संटीमीटर दूसरी भुजा 12 संटीमीटर तो सिस्टरी भुजा कितनी या गई इसरी भुजा गई 13 cm, कितना गई 13 cm, चलिए अब जल जल सर बस निकालेंगे, अब तो असान हो गया, अब तो बहुत ही असान हो गया, देखिए यह 169 कैसी है देखिए यह 5 का बड़ कितना है, 25, और 12 का बड़ कितना है, 12 कबड़ 144, तो जब 144 सा 30 जो रेंगे कितना हैगा, 169 जो होता है, वो होता है 13, वो कितना होता है, 13, अब सारे बच्चे जल्दी से जल्दी की परीमाप निकालेंगे, जल्दी सारे बच्चे, चलिए मैं निकालकी दिखता ह् मेत अब यहां घर कितने मापएगा यह मापएगा 13 मिटर में जब हो यहां जाएक कितने मापएगा 12 मीटर अब यह जगा है सब्सक्राइब करेंगे इस पेज़ का स्क्रीन शॉट लेंगे और चाहर बॉक्स में वाइट आप करेंगे सब्सक्राइब तो हम लोग यहां तक पिछली कख्षाओं में पढ़ लिया था अब हम लोग पढ़ने जा रहा हैं अब हम लोग पढ़ने जा रहा है यह बंद आक्रिस्टी के द्वारा घेरा गया जो अस्थान होता है उसी छेत्र को क्या करते हैं चेत्रफल करते हैं कहां लेक्वातमाल जी दखिए क्या है ये एक आयत है ये क्या है एक आयत है या इस माल जी चत्तुर्भूज है और इस चत्तुर्भूज का त्षेतरखल क्या होगा चले दिखते हैं क्या होगा दिखिए तो इसके द्वारा घेरा गया स्थान को में इसके द्वारा घेरा गया अस्थान है तो यह जो अस्थान कहलाएगा इस चत्रभूज का छेत्रफल कहलाएगा यानि किसी भी अक्रितिक के द्वारा घेरा गया तल घेरा गया अस्थान उसकी छेत्रफल कहलाती है यानि इस चत्रभूज के द्वारा घेरा के अस्थान कि उसका छेत्रफल कहलाता है यानि इस चत्रभूज के छेत्रफल क्या होता है तो तो चाइड बॉक्स में वाइट आप करेंगे आए सबस्वाइब करेंगे इसी परकार देखिए इनके दोरा घ्रा के जो अश्था होगी क्या करेंगा छेत्रफल इसी परकार बताएं तर बत्ति देखिएंगे कि हम लोग उने जब छेत्रफल की इकाया पढ़ा था तो छेत्रफल की इकाया क्या होती है होती है पाउर में यह होती है सारी कि सारी सेट्रफल की इकाया हुए देखिए साथिक अपे ready । आसमें आप पिछले कंशा में पर्तहर ता चुछिए 6 इंश्थी के दृत्स होती है सारी कि सारी के आप मार्दा की इकाया होती है कि यहां तक तर बच्चे को समझना आगए तो चार बखस न वाइट आ परेंगे इसी पड़का दूतीन एक जामपर देख लेते हैं जिसे कि यह हमारे पस एक चत्तुर भूज है हना और इसके द्षैना इसका efficient झाइबार इसका जेरे शने है उसले घ्रागराई उसके द्षॉत खीनाई तो यह इस 요 कुछ जिसे का चत्तार आउ थानीने एक स्तोरेशात्य गॹह लेगा हुआ छेत्रफल हो गया अगर सारे बच्चों को छेत्रफल समझ में आ गया है कि छेत्रफल क्या होता है तो चेट्रफल क्या होता है तो चार्ट बख्स आकरिती के द्वारा घेरा गया जो असथान होगा है वह स्थान उस आक्रिती की छेत्रफल कहलाती है किसी भी आक्रिती के द्वारा घेरा गया असथान उस अक्रितिक क्या छेत्रफल कहलाता है अगर आपको यहां तक संदे में आ गया है तो आपके स्क्रिन पे अब हम लोग पढ़ने जा रहे तिरभूज का छेत्रफल अभी तक हम लोग समझ में आगया कि सिर्भूज का स्थान होगा जैसे कि यह क्या है सिर्भूज है अब इसका स्थान होगा इसके द्वारा घेरा गया अस्थान ले लेते हैं इसका स्थान होता है जो जगा होता है वही जगा क्या होता है उसका श्ट्रफल काराता है अब बहुत अच्छे यह सोच रहा होगे कि सर्थ आफ़े तो बता दिए कि हम इसका छेत्रफल यह होता है अब यह भी बता दो कि श्ट्रफल जो होती है उसका फर्मूला क्या होता है तो दखिए किसी भी तिर्भूच का छेतरा फल अगा हमें निकालना होता है तब बहुत बचते सूच रहे हैं सार यहाँ पर अधार क्या होता है ट्रॉस्चाई क्या होता है ठीक है चले इसनों मैं इंगल्स निंग देता हूं कित तब तके सब बचस्ते हम में अधार मतलब होता है बेस उसचाह होता है अब आती यह बात क्या सरीस में अधार और ऊंचाह कौन कौन क्योंची हो na दखिए यह जुमानले कि clock को अधार मानते हैं माले कि沒事 हैमारी अधार आ तो इसकी उंचाई होगी जो ए और एसे जो बीची पे सीर्स हो यह क्या होगी इसकी यह जाएगा इसकी उंचाई कि यहां कुछ और मालें चीज़ आपकी ओंचाई हना कि सीवी तिर्भूज का अगरा में छेत्रफल निकालने हैं तो फर्मूला याद रहां कि यह क्या होना चीए कि किसी भी तिर्भूज चेत्रफल क्या होता है अगर सारे बच्चों को यह फर्मूला याद हो गया तो चाड़ वक्स में वाइट है पर इंगल जल्दी अगर सारे बच्चों को यह फर्मूला याद हो गया तो चाड़ बच्चों को यह फर्मूला याद हो गया तो चाड़ बच्चों को यह फर्मूला याद हो गया अगर सारे बच्चों को यह फर्मूला याद हो गया तो इस पेज का स्क्रीन सोटले और चाइड बॉक्स में वाइट अपरेंगे कि तिर्भोज का च्छे तरफल के होता है वन बटर तू अधार गुने उचाई और अधार क्या है तो इसकी उचाई क्या होगी इसकी पर लाम जो कि सिर्फ ए से जा रही है तो इसकी को हमलों कहेंगे इसकी उचाई सब्सक्राइब करेंगे अगर सब्सक्राइब करेंगे अब हम लोग क्या करने जा रहा है अब हम लोग क्या करने जा रहा है विभीन विभीन परकार के विभीन विभीन परकार के तिर्भूजों का छेत्रफल सिखते हैं जैसे कि हम लोगे पिछले कक्षाव में क्या सिखा जिसने कि सबसे पहला प्रकार आता है आपका संकून सिर्भूज तो जैसे कि मैंने आपको लिखा रखा है बता विद्या याद भी करा दिया कि किसी भी तिर्भूज की छेत्रफल क्या होता है वन बटाट टू अधार गुने उच्चाए किसी भी तिर्भूज की छेत्रफल निकान नहीं है तो हमें यह फर्मुला याद होनी चाहिए अब यहाँ पे दो सबसेर महतोपूर चीज क्या है यह खे अधार और दूसरा है उच् है यानि हमें किसी भी तिर्भूज का अधार मिल जाया और उचाए मिल जाया तो हम लोग उसका उस तिर्भूत का छेत्रफल निकाल लेंगे अगर यह सारे बच्चों को समझ में आ गया है कि हमें किसी भी तिर्भूत का छेत्रफल निकालना है अगर उसका अधार मिल जाए और उसका उचाई मिल जाए तो हम लोग उसका छेत्रफल निकाल सकते हैं कर दो तरश कॉसले थे थाई उसे परकार से सबसे पहले उस स्थिछने जा रहे हैं समकूर सिर पाष च्छेत्रफल निकालना है तो सबसे होना जाहिए हमें अध्हार पता होना चाहिए यहां पर मैंने अध्हार मानली यह अध्हार चालुंगत परकार दुशरी क्या चीशाना चीए पता हमें अंच्छाई कुछ आई पर जो लंब होता है लोग उच्it की ऊच्चाय फो गया ए इसकी ऊच्चाय हो गई एगह आगा इसका छितरफल क्या होगा क्या हो गया हो यानि इसका मतलब यह हुआ और यहां तक सरबची को समझने आगे हैं कि समकूनिति रभूज का छेत्रफल क्या होता है तो च्यार्ट बखम वाइट अपरेंगे और यहां तक सरबची को समझने आगे तो सारे के सारवत्ची स्क्रीन सोट लेंगे और चारवक्स में वाइट है करेंगे चलिए इसी परकार दुसरा सिर्भूज होता है संभावु तिर्भूज दुसरा सिर्भूज क्या होता है संभावु तिर्भूज तो जैसे कि मैंने सारे बक्षे को बता दिया है कि कोई भी तिर पूज़ो उसकी अधार पता होनी चाहिए और उसकी उच्चाई पता होनी चाहिए यहां पर देखिए यहां पर आपको A दिख रहा है लेकिन उचाई जो आपको root 3 by 2 into A नहीं दिख रहा है अब ये कैसे है इसके उचाई चलिए मैं इसको अच्छे से लिखा लगा देखाता है आपको ध्यान देखाता है आपको ध्यान देखिए अब देखिए ये सारे क्या A सब क्या A ये अगर मैंने A को अधार मना है अगर ये मेरा अधार है तो मेरी जो उचाई होगी इससे पर लंब होगी तो देखिए इससे जो लंब होगी अगर वो A से पास होती है यानि ये क्या होगी परपेंडिकलर होगी नबडी होगी लंब हो का जो स्टीर्ट लंब होता है जो स्टीर्ट लंब होता है वो अधार को दो बराबर हिस्सों में बातता है इसका मतलब क्या हुआ कि इसको दो बराबर हिस्सों में बातेगा यानि जगर ए है तो क्या होगा यह हो जगा ए बाइटू और यह भी क्या हो जगा यह जगा ए बाइ अगर यहां तक स्वाइटर परेंगे जिन बचों को नहीं बचों को मैं फिर समझाता हूं जान देखे अब लुद्ध में क्या होता है यह जो उचाई वाला जो लम होता है यह जो लम होता है यह लम इसको बोलता है सिर्ट लम यह जो सिर्ट लम जिससे कि मैंने जामिती में आपको पढ़ाया था कि किसी भी अधार से अगर जो लम होता है अगर वो सिर्ट से जा रहा है इसलिए इसको क्या बोलेंगे सिर्ट लम बोलेंगे इसको में बाढ़ता है इसका मतलब क्या होगा इसका मतलब यह वर यह वर एकर यह ए है अगर इस परकार आपको दो समक्रोब्र ये ऊछलिए मैं दूनों विश्त बनाते यह याद नहीं करना पुर्षी एक चीज याद होंगे हो क्या एडी की लंबाई यह जो है आपका उच्छाई है यहाँ पर जो एडी है वह यापी क्या है उच्छाई है इसकी सीफ आपको लंबाई याद रखनी है जो मैं अभी आपको निकाल के दिखा देता हूं तिके दियान म आपको नागलािय का यह यह जो मिन्यक्वी आता है अब धंसार फ्रमाय का अनुसार को बाहिँ आपका है चोटी भूजा निकालनी जाती है जैसेकि लंब निकालनी है तो क्या करेंगे लंब निकालनी है तो root कर्ण का वर्ग माइनस अधार का वर्ग कर्ण का वर्ग माइनस अधार का वर्ग अब कर्ण जो होती है आपकी होती है क्या है यहाँ पर एक वर्ग माइनस अधार क्या है अब यह हो जाएगा देखिए यह हो जाएगा आपके पास निचल से मचार होगा उपर के देखिए अब देखिए जब फो रहत यहां निकल गया तो बार निकल गया है क्या निकल गया है हुए, बाहल नहीं का लिए यानि लंब की लंब है कितनी हो गए, लंब म की र suffra sand now, 2.8 है तो सारे के सारे बच्चे जल्ड़ी सबस नहीं करें कि रूट 3icalCD व्याद रखना है इसकी जो उचाही होती है तंबाहु तिर भूर्ट कियों कितनी होती है रोट 3 राइट 2 इंटू अगर सारे बच्चों ने स्क्रिनशॉट ले लिया है तो चाइड बोकस में वाइटर करेंगे लें सर अगर सारे बच्चों ने स्क्रिनशॉट बहुत वहीं है इसकी अधार a है और उचाईज की कितना है? root 3 by 2 into a root 3 by 2 into a हाना? चलिए अब क्या करते हैं? हम लग तिर्भूझ जे तृटरफल निकालते हैं कान से तिर्भूझ है? यह हमारा तिर्भूझ है संभा उचाईज कौन से तिर्भूझ है? संभावती रिभूज का 6 तरफल क्या होगा जलतने के सरवाचे 6 तरफल क्या होता है 1 बटा 2 गुने अधार गुने उच्चाई और यहाँ पर देखिए 1 बटा 2 अधार कितना है अधार होगे आपका 1 अधार कितना है मैंने अधार कितना मान रखा है मैंने अधार मान नखा A, गुने उचाई, उचाई किपना है? उचाई है आपके पास, रूट 3 by 2 into A, हाना? चलिए अब इसे गुना करते हैं, तो देखें, रूट 3 into 1, रूट 3, A into A क्या होगा? A into A होगा? A square, अब दो दूनी क्या होगा? दो दूनी 4, इस परकार सिर्भूज का सित्रफल कितना है? संभाहू तिर्भूज का सित्रफल कितना है? रूट 3 by 4 into A square, इसे याद रख सकते हैं, यहाँ पे यह जो है आपका, यह जो है आपका भूजा है, यह कितना आपका भूजा है? क्योंकि संभाहू तिर्भूज की तीनों भूजा है क्या होती है? बराब मउत इसको ऐसे भी याद रॉड रखंदे रोड्री यह गहार दूद ना यहार तरव दूद इसमस्ताइब करें SafeCat करें परकारी मार्ण रूट 3 by 4 into a square आपको बस यही याद रखना है आपको बस यही याद रखना है कि समभाहु तिर्भूश का 16 फल क्या होता है तो क्या होता है रूट 3 by 4 into a square ए क्या होता है यह हमारी भूजा होती है तो इस पेस का स्क्रीन सोट लेजिए और चार्ड बॉक्स में वाइट अब कि इस परकार क्या करेंगे हम लोगों ने सिख लिया कॉंट को सिख लिया हम लोग में सिख लिया संपून तिर्भूश का उसी परकार हम लोग ने सिख लिया संबाहु तिर्भूश का अब हम लोग क्या सिखेंगे संदीबाहु तिर्भूश तो संदीबाहु तिर्भूश में और दूसरा चाहिए उच्छाए का अभर अधार हम लोग ने ाभी माना है इसका अधार अधार हम लोगने कितना माना इसका अधार б नहीं होती है आप अपने सच्वार माइनस बीए स्क्वार बटा फोर कैसे आप लोग क्या करना है जैसे मैंने यहां पर संभाहू तिर्भूज का पैथागोरोष की सहायता से उचाई निकालना था जिसे लंब निकाला था उसी परकार से यह आप लोग का होमवर्क है कि आप अगर यहां तक सारब बच्चे को समझना गया है तो चैट बक्स वाइट परणें अगर यहां तक सार बच्चे को समझना गया है तो चैट बक्स वाइट अप करेंगे आगे स्वाज के सोंझ में बहुत बनीए बहुत में चली यानि आपको डो चीज़े यह चीज क्या करना आपको यह उचाई क्या करना आपको घर पे पाइथा गोरोष फिवरम पाइथागोर्स प्रमय लगा कर इसको सौल्व करना है किस परकार से उचाही निकालता है तो पाइथागोरोस की वह हम के पाइथागोरोस परमाय के अमसार जब उसके इसाफ से लगाईएगा तो यहाँ पर आपको उचाही में लगा a²-b²-4 इस परकार समद्री बाहू तिरभूज का छेत्रफल होता है इस परकार हम लोगों ने तीन सिर्भूजों का छेत्रफल देखा कौन-कौन सा तिर्भूज का तो सबसे पहला हम लोग देखा समद्री बाहून तिर्भूज का तो उसका छेत्रफल आया था उसका छेत्रफल आया आपको उसका छेतरफल कीतना है उसका छेत्रफल आया इसको और कैसे याद कर सकते हैं? रोट 3 वाइ फॉर इन्टू भूजा का वर्ग, भूजा बहुत ही महताया हुएं, ठीक है? श्कींवथ तेंवार हम नहीं देखा, सम घेंबाव रोट 3 वूज़ से तरफल को ही होता है, इसका छे तरफल होता है, 1 बटा 2, B गुने, root A square minus V square बटा 4, देखे, अब इन तीनों को हम लोगोंने एक पेज़ पे लिख रखा है, इन तीनों को मेंने क्या क्या है, एक पेज़ पे लिख रखा है, देखे, कि समकून तिरभूज का स्यत्रफल क्या होता है, 1 बटा 2, A गुने भी, उस्सी परका समभा हो तिरभूज का स्यत्रफल क्या होता है, root, sorry, 1 बटा 2 into A square minus V square into V, तो सारे बच्चो को इसमें सबसे महत्वपूर कौन को हमता है, तो सबसे महत्वपूर जो है, समकून तिरभूज, और समभा हो तिरभूज, तो इन दोनों का स्यत्रफल याद रहना चाहिए, सबसे महत्व इसमें यह है, सबसे महत्वपूर आपका है, समभाहू तिरभूज, तो इसको अगर कोई भूल भी जाए, लेकिन समकूर, समभाहू तिरभूज का सभी बच्चो को याद रहनी चाहिए, क्या होती है, root 3 by 4 into A square, और यह क्या है, यह क्या है, यह क्या है, यह क्या है, यह क्या इस पेज का स्क्रीन सट ले और चाइड बच्चो में, वाइट रहनी चाहिए, आपको क्या करना है, पहला दो बहुत ही महत्वपूर है, और कोई भूल जाए, लेकिन पहला दो नहीं भूलना है, किसी बच्चा को, पहला क्या होता है, समकूर, तिरभूज का, 1 बच्च्च अधार गुलने उच्चाहि, दूसरा का है, रूट 3 by 4 into A square, अगर यहां तक सारे बच्चो को समझ में आ गया है, तो इस पेज का स्क्रीन सट ले और चाइड बच्च में, वाइट रहनी सर बच्चे, साभी बच्चो को इस पेज का स्क्रीन सट लेना है, तो आपके स्क्रीन पे क्वेस्चन है, वेस्चन बोल रहा है, वीए गए कित्रम है, यदि B बराबर 5 cm, यदि B बराबर 5 cm, तथा एच बराबर 10 cm है, तो चेत्रफल घ्याद की जिए, इत्व्रावज दस संटिमेटर है तो सम्सक्राइब करते हैं इसको मोग दिनिक बोलता है सब्सक्राइब तो अधार के ऍ कर दिया है है इसको मुझा ने बताया था हुआ है स्कशनो के इसको निए को यानि यह हमारा उच्छाई दिया हुआ है यह दो कि आधारा में दिया है 5 संटिमीटर और उच्छाई हमें दिया 10 संटिमीटर है और हमें पता है तीरभूज का च्छे तरफल क्या होता है वन बटा टू अधार दूने उच्छाई इतना ही इंड काफी आपको इस प्रसने को दर दने के लिए और इसका उतर कहां देना है इसका उतर आपको पोल सेक्शन में जाकर देना है तो यह दो क्यों फर्मुला यहां दा क्या होता है फर्मुला क्या होता है सिर्भूज का फर्मुला का फर्मुला होता है वन बटा टू अधार दूने उच्छाई तलिए आपको पास लगाश्ट पचास स्रिकेंड का वक्त है सारे बच्चे तरलता पुड़ों को स्वाल परिंगा और इसका उतर पोल सेक्शन में जाकर जाकर देंगे बहुत बनिया बहुत बच्चे इसका उतर दे चुके है जल जल देंगे सर बच्चे लास्ट चालिस सिकेंड बहुत बढ़े हैं बहुत सारे बच्ची इस प्रस्में को उतर देज चुके हैं जिन बच्चों अभी तक इस प्रस्में को उतर नहीं दिया है जली जली इस प्रस्में को उतर देना है पोल सेक्टन में जाकर आपको इसका उतर करना है लाश्ट थर्टी सेकेंड सब्सक्राइब बहुत कर रहा है जिन बच्च ना इस पर ल Watch लोग उलते गिंते je बहुत बहूँ सारे बच्चे इस प्रसन näkous डिए जिन बच्चों ने अभी तक भी नहीं नहीं दिया सब्सलिक मेरी उल्टी मरव हुथ इस प्रसन को थर देँगे तो इते में चलिए kto TRIM 2 1 बहुत बने बहुत बन इस पर समिक यह होसा हुट है सिर्भोज का 6 लोत कहां ऑन्देंगे से 1 बड़ा तू अधार गूने ऊच्या सा अधार रोन ऊच्चाए। यहां पर अधार क्या बोला ? यहां पर अधार बोला दी कोस हम लें लिए पने अधार को लिए बि और रोचले बोला ऊचलाई धां, आप मेले ही फ, चलिए अब इसोग चले वह जूटरु सोब परते हैं को काँ गोगा, वन बटर डी है उन्हें अधार मतलब कमन क्यार्स दिया है 25 सेन्टीमिटर इसट भान किता दिया है एज मान दिया है 10 सेन्टीमिटर कुल ठीक है अब डीमेश्च फोहज़ चलो अब हम्रों केसल अर्फ करते हैं तो 2 एक मेश्राइब गुणा करते हैं तो देख लेङ sub gana करते हैं तो देख लेले चलिए 25 25 और अब देखिए सेंटीमीटर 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 इस्क्वार्ट जैसे कि मैं आप प्टाया था तो आप यहां पर देख भी सकते हैं कि इसका जो च्छेत्रफल आया कितना है वर्ग इकाई में आया है इस परकार हमारा वी अप्शन जो है सही उत्तर है अगर यहां तक सारे बच्चों को इस प्रत्ना को उत्तर समझ में आ गया है तो इस प्रेज का स्विंस और लिए और चा करेंगे सारबच्चे तो आभी कि से बच्च को स्क्रीन शॉट लेना है अ जाट लूट है कि छलिए एक फिर से रुपीट करता हूं देखिए अरदार नहीं था अधहार की ज़गा प्लत आपको बोला था वी बराबर 5 cm और मैंने बता था कि अधार का इंगलिस क्या होता है बेस होता है यानि बेस का पहला लेटर क्या है अगर आपको मालिक बी बी के जगा कुछ और भी लेटर दिया रहता है तो अगर इसको अधार मानने इसके जो उचाई होती वो इसकी लंब होती वो इसकी क्या होती लंब होती तो कि मालिक अग दाधार है और हमारे उच्जाई एक दूसरे की लमब होती है तीक है ऐसा पता करसकते हैं है दुखे यहां से यह Pता चल गया कि जो भी है हमारी क्या है अधार है और जो एक हमारी क्या है ISPG यहां पर प्रणुमुला पता है स्रीमूच का उन्देटों यहां पर धार गुल्ने उच्चाएप जो कि देखिए मैं यहां पाप फुलीक रखा है इस चल अभी आपा अधार के मान दिया 5 सेंटिमीटर और उचाए के मान दिया 10 सेंटिमीटर है तो हुआ कोड़ा पांच उने दस और यहां दो पक्षी दस पर दियों के अब पत्य हाथ पतिस और 10 इंटीमीटर स्कॉइर इस परकार हमारा स्क्रिपूच अच्छा तरह फिल कितना पची सेंटीमीटर स्कॉर्ड अब सारे बच्चे को समझना गया होगा अब सार बच्चे को समझ में आ गया है तो आपके और क्वेस्टन है आपके और क्वेस्टन को तरा को पोल सेक्टन में जाकर देना है मैं आपको बोला गया है चित्र में दिखाए गए ब्रेड का अधार нокति सेंटीमीटर है और खर्षाल जे मिटा एक आपको इहां पर तिरभूज के परकार का है यह त्रभूज यह ब्रेड तिरभूज के कौन परकार की बताई के पास एक मिनाट का वक्त है आपके पास एक मिनाट को वक्त है सारे बच्ची इस प्रस्ने को उतर पूल सेक्षन में जा कर देंगे प्रस्ना बहुत ही सरल है हमारे पास दिया हुआ समकोन सिर्भूज यह ब्रेड किस अकृति का है समकोन सिर्भूज की अकृति की है और हमें पता है समकून तिर्फुष के आकरिक्ति और छेत्रफल क्या होता है वर्न बटर तू आधार गुने उच्छाई और इसका अधार दिया 30 संटिमीटर और हमें उच्छाई ग्याद करनी है चलिए लाश्ट 40 सेकेंड अभी बहुत सारे बच्चे इस प्रस्ने कुतर नहीं दिये जलिस जलिस प्रस्ने कुतर देंगे लाश्ट 30 सेकेंड जिन बच्चो ने अभी तक इस प्रस्ने कुतर नहीं दिया है जलिस जलिस प्रस्ने कुतर देंगे सार बच्चे चिन बच्चों एस प्रस्ने को भी तक नहीं दिया। जलिजद इस प्रस्ने को उतर देंगे। लाश ट्वांकि फाइब सिकेंड п च्वैंटी सकेंड चलिए अब हमें उल्टी किंते स्टार्ट करते हैं ताकि जो बच्चे भी तक इस प्रस्ने को उत्तर नहीं दे पाएं जल्द जल्द इस प्रस्ने को उत्तर देंगे चलिए जैसे कि आपको यह ब्रेड जो कि सक्रेट की दिख रहा है समकून तरी भूष कर दे की तरह दिख रहा है कैसे पता चला में दखिए चलिए अगर आपका अधार है तो यह आपके क्या है एक उचाहिए जो कि आपका 90 दिख रहा है और यह आपके हो जाएगी करद अगर यह आपकी 90 दिख रहा है तो यह आपकी हो गई समकून तरी गूष के जैसा है है झाल झोका एंदा है ती आफ़ी नाभबे कर सामने वाला तो होता है वो तो उच्शाइ कौन से होगे it मोह सिर्फ हमें क्या जी इन हमें दिया हुआ है अधारिक कितना थिरी संटिमीटर और हमें निकाल निये उच्जाइ और हमें दिया हुआ छे ट्रफल छे सेंटीमेटर स्कॉर. तो चलिए, हमें इसका फ्रमूला पता है क्या होता है? संतकॉण तिर्भुच का छेट्रफल का फ्रमूला क्या होता है? 1 बर्टर 2 अधार गुने उच्चाई. चले, तब यहाँ पर में 6 तरफल दिया, 6 तरफल दिया, 6 बराबर 1 बटर 2, अधार कमान कितना दिया, अधार कमान दिया, 3 इन्टो उच्छाई, अब इसको गुना करते हैं, यह आजागा आपक पास देखिए, तीर्चा तीर्चा तीर्ची गुना करते हैं, जो इसके नीचे चलाएगा, उपर चलाएगा, जो उपर होगा, वो नीचे चलाएगा, इसका मतलब यह हुआ, 6 गुने 2, नीचे वाला उपर चलाएगा, जो उपर होगा, वो नीचे आजागा, उपर क्या है, 1 गुने 3, इस इक्वल्टो उच्छाई, तीर्चा तीर्ची गुना करते हैं, जो उपर होगा उसको नीचे लेकर चले आए इस परकार यह होगा चोदुनी 12 बटा 3 is equal to उचाई और यह हो जाएगा आपक पाज 3, 4, 12 यान उचाई कितनी आ गई? उचाई हमारी आ गई 4 cm यानि कौन सा तुन सही है? बताएंगे तरब से कौन सा तुन सही है? जो है option मेरा C जो है जो है सही उत्तर है, अगर इस प्रस्णा में किसी बच्चा कुछ भी doubt है वपच्चा चाईड बक्स में एंटाइप परेगा, अगर नहीं doubt है तो चाईड बक्स में वाइट अपरेगा, फिर भी मैं क्या वर्मा एक बार रिट्विट करता हूं जानेंगे? हमें पता है सिर्भूच का छेत्रफल क्या होता है तो अधार गुल ने उचाई और इसकी अधार हमें गिवंड दी हुए कितना थ्री सेंटिमिटर और हमें ऊचाई निकाल लेंगे तो देखे शेत्रफंट की तंद है और वहा एंधार किसा तरफ सेंटीमेटर नेंगे थे के उचाही निकाल नेंगे तिक वह जो हम नीच्चे वह ता उसको उपर लेकर चला गया जो उपर वह त्सकुंशेर कंगे जब इसको मैंने शॉल्ट किया तो मुझे उचाही जो है चार संटिमीटर प्राब वी यानि कॉन टापन सही हुआ ओप्शन C अगर सारे बच्चों ने यहां तक स्क्रीन सोट ले लिया है तो चारे बच्चों ने यहां तक स्क्रीन सोट ले लिया है तो चारे बच्चों ने यहां तक स्क्रीन सोट ले लिया है तो चारे बच्चों न आपको पोल सेक्टन में जाकर देना है क्वेस्चन बहुत इस सरल है क्वेस्चन बोल रहा है 6 मीटर की भूजा वाले समभाहु तिर्भूज का छेत्रफल ग्याद कीजी क्या क्वेस्चन बोला है 6 मीटर की भूजा वाले समभाहु क्वेस्चन बोला है संबाहु तिर्भूज का छेत्रेफल ज्यान देंगे, देखे, मैंने बताया आपको संबाहु तिर्भूज का छेत्रेफल, संबाहु तिर्भूज का छेत्रेफल, जिन बत्यों को बताएंगे, यह क्या होता है, root 3 by 4 into भूजा का square एक square बोलने मतलब क्या है into भूजा का यहां करते हैं यहां पे भूजा का work यह होता है संभाहू तिर्भूच का 6 रफ़ट इतना हिंड काफी है आपको इस प्रस्नक उत्तर सही करने के लिए आपके पास मातरा एक मिनाट का वक्त है आप इस प्रस्नक उत्तर कहा दिजिए इस प्रस्नक उत्तर जो है पोल सेक्टन में जा कर दिजिए इतना हिंड काफी है आपको इस प्रस्नक उत्तर सही करने के लिए जल्ली जल्ली सारवच्ची करेंगे बहुत सरल प्रस्न है six meter घूजा वाले संबहुत तिर्भुद का छेत्रफण निकाननी है ठीक है चलिए लास्ट 40 seconds बहुत सरल प्रस्न है मैंने आपको हीट भीदे दिया क्या हीट है इसका छेत्रफण क्या होता है गूट 3 by 4 इन्टु घूजा का वर्ग जल्दी जल्दी सारे बच्चे इस प्रस्न है उतर करेंगे लास्ट 20 seconds जल्द से जल्दी करेंगे सारे बच्चों को इस प्रस्न को उतर आसर देना आ निवारे हैं लास्ट 15 seconds अखिए बहुत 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 सर रपकान स्परस्ने को तर ऐसे कर रहे हैं लुए जली जली इस परसने तू वन चलिए देख लेते हैं देखिए रूट 3 by 4 into भूजा तो भूजा कितने दिया है भूजा दिया है 6 मीटर तो चलिए आप क्या करते हैं हम लोग ने 6 मीटर का वर्ट करते हैं तो यह हो जाएगा आपके पास रूट 3 by 4, 6 का वर्ट कितना हुआ, 6 का वर्ट 36, कितना हुआ, 36 कैसे लिकालते हैं देखिए 6 का वर्ट का मसलब हुआ, 6 गुने 6 सार 36, यह हो जाएगा आपके पास इकाल, यह हो जाएगा नाइन, रूट 3, मीटर वर्ट, क्योंकि भुजा किस्ना है, 23 कैसिने होती है, ुर्ट काल देख करता हैं भी घर खोल और यहां तक एक रिया है अगर तरह फिन यहां तक एक रिल्चा ले लिया है है तो आपके स्क्रीन पर है अपका हूम वर चलिन एक अपर पर होल सब्सक्राइब करते हैं ताकि किसारव पच्छी वाई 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 ट्रेकरेंगे चलिए प्रस्टन वाली 7.1, 5, 4, 3, 2, 1, इसी प्रकार प्रस्टन वाली 7.1 का question number 4 और 5, 5, 4, 3, 2, 1, इसी प्रकार प्रस्टन वाली 8.1, जो की page number 12 में है, मेरे उल्टी केंदे समाप सुने से पहले सारे सारे बच्ची इस page का screenshot ले लेंगे, 5, 4, 3, 2, 1, यानि आज का homework वाद 7.1, 8.1, 7.1 जो है, 101 की page number में है, 8.1 जो 122 page number में है, 122 page number में है, तो सारे के सारे बच्चे यहां तक screenshot ले लिया है, तो chat box में वाई टार परेंगे, अगर सारे बच्चे नहीं यहां तक screenshot ले लिया है, chat box में वाई टार परेंगे, तो आज की कष्चा में हम यहां ही तक पढ़ेंगे, कुछ बीन जा सकता है वह वह नो